जय हिंद। तो NEET 2021 के पोस्टपोन को लेकर ट्विटर पे फिर से पूरी तरीके से धमाल मच चुका है और जिस तरीके से neet का जो बातें चल रही है, अभी एक आर्टिकल छपा, उसमें सारी बातें लिखी गई, तो मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो आर्टिकल, ठीक है ना। उसमें पूरी तरीके से साफ लिखा गया कि आपकी एग्जामिनेशन जो है वो पोस्टपोन करने की स्थितियाँ जो वो बहुत अधिक चांसेस जो हो चुकी है, और अगर पोस्टपोन होता है तो कब तक जाएगा। हालांकि दोस्तों आपको पता है कि पहले भी एग्जामिनेशन आपका जो था वो लगभग अगस्त में होना था, एक अगस्त से, लेकिन वो एग्जामिनेशन लगभग 42 डेज आगे चली गई, यानी कि 12 सितंबर चला गया, ठीक है ना। तो एक बार ऑलरेडी पोस्टपोन हो चुका है। अब दोस्तों बात यह है कि क्या सच में अब पोस्टपोन होगा एग्जामिनेशन, और अगर अब पोस्टपोन होता है तो फिर कब तक उसकी न्यू डेट रहने वाली है, क्या डेट रहकर हम तैयारी करें, किस तरीके की क्या कुछ चीज़ें, सारी जानकारी आज के इस वीडियो में देंगे। तो उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मिलती है आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले, ठीक है ना। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आज तक ने एक आर्टिकल, आज तक का आर्टिकल है, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं फिर स्थगित होगी neet परीक्षा, सोशल मीडिया पर उठ रही मांग। एनटीए द्वारा मेडिकल एंड यूजी कोर्सेज में एडमिशन के लिए प्रवेश परीक्षा neet को स्थगित करने की मांग एक बार फिर से सोशल मीडिया पर तेज हो गई है। कोरोना के कारण नहीं बल्कि इस बार परीक्षा स्थगित करने की वजह कुछ और है, है ना। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि नेशनल टेस्ट एजेंसी इस बार 12 सितंबर को राष्ट्रीय, राष्ट्रीय पात्रता प्रवेश परीक्षा neet यूजी आयोजित करने के लिए पूरी तरह तैयार है। इस बीच एक बार फिर से neet परीक्षा को रद्द करने की मांग जो वो उठाई जा रही है। सोशल मीडिया पर बड़ी संख्या में छात्र neet 2021 स्थगित करने की अपील कर रहे हैं। बता दें कि पहले कोरोना के कारण परीक्षा, छात्रों ने परीक्षा स्थगित करने की मांग की थी, लेकिन इस बार परीक्षा रद्द करने की मांग का कुछ और कारण है। दरअसल हजारों की संख्या में स्टूडेंट ने सीबीएसई इंप्रूवमेंट एग्जाम के लिए अप्लाई किया है। सीबीएसई इंप्रूवमेंट एग्जाम दीजिए दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि बहुत सारे एग्जामिनेशन जो ट्वेल्थ का एग्जामिनेशन दिया लेकिन उसका एग्जामिनेशन सही से उसका मार्क्स नहीं आ पाया, तो वो सीबीएसई इंप्रूवमेंट एग्जामिनेशन के लिए अपीयर मतलब होने के लिए उसमें एग्जामिनेशन फॉर्म भर दिया। तो कई सारों का वजह ये भी है। कई जगहों पे दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे उड़ीसा में भी एग्जामिनेशन है और भी कई सारे स्टेट्स में उसके जो है वो एग्जामिनेशन लिए जाने हैं। इसी कारण से बहुत सारे लोगों ने डिमांड कर रहा है कि इसका एग्जामिनेशन पोस्टपोन किया। ये परीक्षा अगस्त से लेकर सितंबर तक चलने वाली है। ऐसे में कई पेपर आसपास पड़ रहे हैं, है ना। दोस्त देख सकते हैं यहाँ पे कि कई सारे लोगों के यहाँ पे ट्विटर हैंडल देख सकते हैं, please postpone NEET UG till October, October तक के लोगों के पोस्टपोन करने की मांग कर रही है। अब दोस्तों हम लोग बात करें कि क्या सचमुच एग्जामिनेशन जो आपके पोस्टपोन की जाएगी, तो चलिए अब इसके बारे में बात करते हैं। हालांकि दोस्तों आप देख सकते हैं कि स्थगित करने की मांग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि स्टूडेंट को डर सता रहा है कि कहीं एक सेंटर से दूसरे सेंटर पर जाने में परीक्षा छूट ना जाए। और दोस्तों ये चीज़ डर, डर जो वो लोगों में रहना भी चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप एक एग्जामिनेशन देने चले जाते हो तो आपके neet एग्जामिनेशन जो वो छूट सकती है, क्योंकि कई सारे लोगों के और भी अन्य सारे एग्जामिनेशन एक ही समय में पड़ रही है, है ना। दोस्तों ऐसे में एग्जामिनेशन पोस्टपोन होंगे कि नहीं, हम लोग ये बातें करते हैं, ठीक है ना। सबसे पहले तो दोस्तों आपको ये बातें जान लेनी है कि दोस्तों पहले एग्जामिनेशन आपका था अगस्त में होना, अगस्त से लेकर के सितंबर कर दिया गया बारह सितंबर। अगर हम लोग इतना बारह सितंबर तक भी अपने प्रिपरेशन को सही से नहीं कर ले जाते हैं तो ये चीज़ें बिल्कुल भी गलत है। आपको बारह सितंबर को मानकर ही अपनी प्रिपरेशन करना है। लेकिन दोस्तों कई लोगों का कहना है कि थर्ड वेव आने वाली है, और ये स्थितियां जो हम लोग अगर ट्विटर पे कैंपेन चलाते रहें तो एग्जामिनेशन तो उनको पोस्टपोन करना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का अगर डिमांड रहेगी तो एग्जामिनेशन जो है दोस्तों पोस्टपोन हो जाएगी, ठीक है ना। लेकिन मान करके हमें तैयारी करना है कि बारह सितंबर को ही एग्जामिनेशन होगा।
क्योंकि अगर इस डेट को मानकर अगर आप अपना प्रिपरेशन करते हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम का सामना करना ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपकी प्रिपरेशन तो पहले ही हो चुकी होगी, है ना। तो आप लोग 12 सितंबर को मानकर तैयारी करिए। अगर हाँ दोस्तों ये बात सच है कि ट्विटर पर अगर इतने ज़्यादा जिस तरह से स्थितियाँ चल रही है, ट्विटर हैंडल चलाया जा रहा है, जिस तरीके से कैंपेन चलाया जा रहा है, तो स्टूडेंट जब खुशी नहीं रहेंगे, बहुत सारे स्टूडेंट का लगभग एक एक दिन में इतना सारा बारह तेरह हज़ार ट्वीट जा रहा है, कई लोगों का तो कभी तो कभी तो ऐसा मिलियन क्रॉस कर जाता था ट्वीट। तो अगर ऐसी स्थिति आ गई एग्जामिनेशन नज़दीक आते आते, क्योंकि अभी दोस्तों एग्जामिनेशन में भी अच्छा खासा समय है, लगभग 25 दिन अभी समय है, लेकिन एग्जामिनेशन नज़दीक आते आते अगर ऐसी स्थितियां आ जाती है तो एग्जामिनेशन को दोस्तों 100% पोस्टपोन करना ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो इस बात को आप मानिए, लेकिन आपको तैयारी जो वो 12 सितंबर को ही मानकर करनी है, ठीक है ना। इसलिए अपने मॉक टेस्ट दीजिए और क्वेश्चंस के हिसाब से अपनी जो थ्योरी है उसकी प्रैक्टिस करिए, ठीक है ना। और क्वेश्चंस प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करिए। इस वीडियो में इतना ही, पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़िए। लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।